Hello students, welcome to UPCISS Tally Prime series का लेक्चर नंबर 17 है। और अभी तक हम पिछले वीडियोस में अप्रैल मंथ की जो एंट्री हमारी थी, यानी जो हमारा अप्रैल मंथ था, इसकी सारी एंट्री हम tally prime सॉफ्टवेयर में कंप्लीट कर चुके हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर ट्रायल बैलेंस, अप्रैल मंथ का जो ट्रायल बैलेंस था उसको भी हमने कॉपी पर बनाना बताया था ग्रुप वाइज, कि ग्रुप वाइज आपका ट्रायल बैलेंस कैसे बनेगा, ठीक है। फिर यहाँ पर आज हम इस वीडियो में स्टार्ट करते हैं मई मंथ की एंट्री, और यहाँ पर जो मई की एंट्री है इन्हें हम tally prime सॉफ्टवेयर में करते हैं। चलिए तो यहाँ पर tally prime सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं और आपको याद होगा Case Study 1 ये कंपनी है हमारी, जिसमें हम अभी तक अप्रैल मंथ की एंट्री हमने की है। डे बुक में जाके आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। अभी यहाँ पर सिर्फ अप्रैल मंथ पर सारी एंट्रियाँ हैं, यानी कि अप्रैल मंथ की एंट्री कंप्लीट है। वापस चलते हैं, हमें फिर से चलना है वाउचर्स में और यहाँ से हमें मई की एंट्री करनी है, लेकिन उससे पहले यहाँ पर हमें डेट चेंज करनी है, क्योंकि हमने बताया था कि जब हम मंथ चेंज करेंगे तो डेट चेंज करेंगे। तो यहाँ पर अभी हम मंथ चेंज कर रहे हैं, यानी कि मई की एंट्री करेंगे, तो उसके लिए यहाँ पर हम डेट चेंज करेंगे। डेट चेंज करने की शॉर्टकट है F2 और यहाँ पर ऑप्शन भी दिया गया है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर हम डेट चेंज करते हैं, F2 button press करेंगे, एक माइनस पाँच यहाँ पर एक मई हमने सेट कर दी, ईयर अपने आप ले लेता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने डेट चेंज कर दी, मई की डेट लग चुकी है। अब आगे की जितनी भी एंट्री करेंगे वो हम एक पाँच यानी कि एक मई पर करेंगे, जो मई की एंट्री है, ठीक है। जब हम इसके बाद जून में पहुँचेंगे तो वहाँ पर हम फिर से डेट चेंज करेंगे। फिलहाल अभी यहाँ पर पहला क्वेश्चन हमारे पास है, mister Verma paid rupees six thousand in cash to ink and paper publisher, यानी इंक एंड पेपर पब्लिशर को मिस्टर वर्मा ने क्या किया है, छः हज़ार रुपये नगद पे किया है, ठीक है। तो आपको पता है कि यहाँ पर डेबिट कौन होने वाला है, डेबिट आपके हो जाएंगे इंक एंड पेपर पब्लिशर, क्योंकि ये पैसा पाने वाले हैं। और क्रेडिट में क्या हो जाएगा आपका, कैश हो जाएगा। क्रेडिट क्या हो जाएगा, कैश हो जाएगा। वाउचर कौन सा होगा, वाउचर पेमेंट होगा, क्योंकि हम भुगतान कर रहे हैं। और लेजर यहाँ पे किसी के नहीं बनेंगे, क्योंकि इंक एंड पेपर पब्लिशर का लेजर अभी हमने अप्रैल मंथ में बनाया था, जब इनसे माल हमने उधार खरीदा था। आपको याद होगा स्टेशनरी खरीदी गई थी इनसे ना, तो वहाँ पर तो हमने उधार खरीद लिया था, लेकिन इस महीने हम इनको पेमेंट कर रहे हैं। तो डेबिट में ink and paper publisher, credit में कैश और वाउचर पेमेंट हो जाएगा। क्लियर है। चलिए पहली एंट्री को करते हैं फटाफट tally prime में। तो यहाँ पर ओपन करते हैं। तो जैसा कि हमने बताया कि डेट जो है वो चेंज कर लेनी है, जो कि हमने चेंज कर ली है। अगर आप डेट चेंज करना भूल जाएंगे तो होगा ये कि जो मई की एंट्री है वो भी आपकी अप्रैल वाली डेट पर चली जाएंगी, जिससे मई और अप्रैल दोनों मंथ की एंट्री एक ही में मिक्स हो जाएंगी। तो इससे दिक्कत ये होगी, आगे दिक्कत होगी कि अगर मान लेते हैं मई की एंट्री में कोई गलती कर दी तो ट्रायल बैलेंस भी गलत आएगा, और जब ट्रायल बैलेंस गलत आएगा तो आपको ये नहीं पता चलेगा कि वो मिस्टेक अप्रैल में हुई है या मई में हुई है, पता नहीं लगा पाएंगे ना। तो इसलिए हमें क्या करना है कि अप्रैल की एंट्रियाँ जो हैं वो फर्स्ट अप्रैल पे करनी है और मई की जो एंट्रियाँ हैं वो फर्स्ट मई पर, और इसी तरह से हर महीने की एंट्री जो है वो उसी मंथ के फर्स्ट डेट में करनी है, ठीक है। और रियल वर्क कैसे होता है ये हम बता चुके हैं, उसमें पर डे डेट चेंज होती है, ठीक है। चलिए, तो उससे क्या होता है कि अगर कभी कुछ गलत होता है तो वहाँ पर हम उसको सही कर सकते हैं, क्योंकि डेट वाइज हम उसको सॉर्ट कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर पहले एंट्री करते हैं, डेट चेंज कर चुके हैं।
वाउचर पेमेंट होगा, डेबिट में इंक एंड पेपर पब्लिशर, यहाँ पर आई बटन प्रेस किया, इंक एंड पेपर पब्लिशर, यहाँ पर आप उनका बकाया बैलेंस भी देख सकते हैं, इंक एंड पेपर पब्लिशर में छः हज़ार रुपये क्रेडिट से यहाँ पर अमाउंट शो हो रहा है, ठीक है। और अभी फिलहाल तो हम छः हज़ार उनको पे किए दे रहे हैं, तो यहाँ पर ये अभी जीरो हो जाएगा। देखिए छः हज़ार रुपये। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिल वाइज डिटेल में यहाँ पर ये पूछ रहा है कि क्या करना है, तो हमें यहाँ पर एडजस्ट करना है। इसके बारे में आपको हमने बताया था मेथड ऑफ एडजस्टमेंट क्या होता है, ठीक है। तो अभी हमें क्या करना है, एडजस्ट करना है, ध्यान रखना। तो जैसे ही हम एडजस्ट यहाँ से AGST सेलेक्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पर बताएगा कि फर्स्ट अप्रैल का छः हज़ार रुपये इनका बैलेंस जो है वो क्रेडिट था, उसी को एडजस्ट करना है, हाँ उसी को करना है, इसी को हम एंटर कर देंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर इनका बैलेंस जीरो हो गया। एंटर करते हैं, क्रेडिट में यहाँ पर आपका कैश हो जाएगा, कैश, और फाइनली इस एंट्री को हमने एक्सेप्ट कर लिया, ये हमारी एंट्री कंप्लीट हो गई। अगला क्वेश्चन है, mister Verma paid two thousand five hundred by cheque toward office rent for April month, यानी इन्होंने क्या किया है, अप्रैल महीने का पच्चीस सौ रुपये किराया पे किया है। तो अप्रैल का इसलिए क्योंकि ये क्या करते हैं, जब एक महीना पूरा हो जाता है उसके बाद किराया देते हैं। तो अभी यहाँ पर हम मई में चल रहे हैं और अप्रैल पूरा हो चुका है, इसलिए यहाँ पर इन्होंने किराया दे दिया है, ठीक है। तो इसकी एंट्री हमें करनी है, तो आपको पता है यहाँ पर रेंट एक्सपेंसेस जो है ये आपका डेबिट हो जाएगा और क्रेडिट में आपकी होगी चेक यानी कि HDFC bank credit हो जाएगी, क्लियर है। लेजर आपका रेंट एक्सपेंसेस का बनेगा क्योंकि ये पहली बार आ रहा है, ठीक है, तो इसलिए लेजर रेंट एक्सपेंसेस का, और अंडर जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के क्योंकि ये इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है यानी कि खर्चा है, ठीक है, जो कि इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाएगा। और वाउचर पेमेंट होगा क्योंकि यहाँ पर हम भुगतान ही कर रहे हैं। चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, ठीक है, हमें यहाँ पर बार बार डिटेल में बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम बहुत ही अच्छे से सॉल्व करवा चुके हैं, एक्सरसाइज टू भी सॉल्व करवाई थी और पीछे अप्रैल मंथ भी देखा है, ठीक है। तो यहाँ पर debit credit ledger under voucher सारी चीज़ें निकल गई। अगर कोई दिक्कत है तो आप कमेंट कर सकते हैं, वैसे दिक्कत होनी नहीं चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर अब इस एंट्री को सॉल्व करते हैं। तो वाउचर आपका पेमेंट है, डेबिट में रेंट एक्सपेंसेस है, तो यहाँ पर लेजर बनेगा क्योंकि फर्स्ट टाइम आ रहा है, तो अल्ट के साथ सी बटन प्रेस किया और यहाँ पर रेंट एक्सपेंसेस, ठीक है, शॉर्ट में एक्सपेंसेस को EXP कर दिया। अंडर जाएगा आपका indirect expenses, under indirect expenses, ठीक है। और यहाँ पर इसको भी हम एक्सेप्ट करते हैं। कितना किराया दिया, पच्चीस सौ रुपये दिया, एंटर किया, क्रेडिट में HDFC bank क्योंकि हमने चेक दिया है, ठीक है। और ये एंट्री भी हो गई, फाइनल एक्सेप्ट कर लिया, दो एंट्रियाँ हो गई। आगे बढ़ते हैं, question number three, mister Verma paid salary through cheque for April month, यानी कि अप्रैल की जो सैलरी है इन्होंने पे की है और 25 डेज़ की पे की है। 25 डेज़ की क्यों पे की है, आपको याद होगा कि अप्रैल मंथ में यहाँ पर जो मिस्टर वर्मा है एम्प्लॉयज़ को कब हायर किया था, देखते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पाँच तारीख को हायर किया था, ठीक है। मिस्टर वर्मा ने क्या किया था, पाँच तारीख को एम्प्लॉयज़ को हायर किया था, तो पाँच तारीख से और फिर मतलब यही ट्वेंटी फाइव डेज़ का इन्होंने पे किया है, ठीक है। पूरा एक महीने का यानी तीस दिन का नहीं पे किया है, ट्वेंटी फाइव डेज़ का पे किया है, क्लियर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सात हज़ार पाँच सौ रुपये ये जो सैलरी है ये किसकी है, शुभम की, और गीता शुक्ला की है पैंतालीस सौ रुपये। तो ये पूरी तीस दिनों की है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसको निकाल सकते हैं ट्वेंटी फाइव डेज़ की कितनी होगी, ठीक है, कितनी होगी वो निकालने के बाद में हम सैलरी जो है ट्वेंटी फाइव डेज़ की दे देंगे। फिलहाल तो यहाँ पर अमाउंट जो है वो निकाल करके यहाँ पर लिखा हुआ है आपके सामने, सीधे इसकी एंट्री करनी है। देखिए यहाँ पर आपका यहाँ पर एक बार हो जाएगा डेबिट में सैलरी, डेबिट में क्या हो जाएगा, सैलरी हो जाएगा कितना, तो यहाँ पर देखिए 25 डेज की शुभम को दी गई है 6500 और गीता शुक्ला को दी गई है उनतालीस सौ रुपये, ठीक है। तो यहाँ पर आपका कितना हो जाएगा देखिए दस हज़ार चार सौ रुपये, यहाँ पर आपका कितना हो गया दस हज़ार चार सौ रुपये, दोनों को जोड़ेंगे तो। और यहाँ पर क्रेडिट में आपका हो जाएगा H D F C bank, क्यों हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर चेक इशू किया गया है, क्लियर है कितना दस हज़ार चार सौ रुपये का। लेजर सैलरी एक्सपेंसेस का बनेगा, लेजर सैलरी एक्सपेंसेस का बनेगा, अंडर ये जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, क्योंकि ये भी क्या है खर्चा है, ध्यान देना। हालांकि जो सैलरी है वो शुभम को और गीता शुक्ला को मिल रही है, जो कि पर्सन है यानी पर्सनल अकाउंट है, लेकिन यहाँ पर वो जा सैलरी के रूप में ही पैसा आ रहा है, वो फिर मिल किसी को भी रहा हो, इससे नहीं मतलब है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर सैलरी जो है वो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस यानी खर्चे के अंतर्गत लिखा जाएगा, क्लियर है। तो यहाँ पर सैलरी जो है वो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाएगा टोटल दस हज़ार चार सौ से। तो डेबिट के लेजर अंडर क्लियर हो गया, वाउचर आपका यहाँ पर पेमेंट हो जाएगा, क्लियर है। तो इतना तो यहाँ पर ठीक है, समझ आ गया क्या होने वाला है। लेकिन इसमें यहाँ पर एक नई चीज़ है, वो क्या है देखिए कि अगर मान लेते हैं किसी मंथ में शुभम को हमने सैलरी कम दी, ठीक है, ऐसा भी होता है कंपनियों में या ऑफिस वगैरह में आ, किसी एम्प्लॉय को सैलरी कम या फिर किसी एम्प्लॉय को सैलरी एडवांस दे दी जाती है, ठीक है। तो इस कंडीशन में किसको कितनी सैलरी कम या फिर किसको कितनी एडवांस दी गई है, इसका रिकॉर्ड कैसे मेंटेन होगा, हम क्या बोल रहे हैं इसको आप समझिए। देखिए अगर मान लेते हैं शुभम को और गीता शुक्ला को दोनों लोगों को सैलरी दे दी गई, ठीक है, यहाँ पर तो क्वेश्चन में अलग अलग लिखा है कि हाँ इसको इतनी और इसको इतनी दी गई, लेकिन जब हम एंट्री करते हैं तो सीधे कर दिया डेबिट में सैलरी दस हज़ार चार सौ रुपये और क्रेडिट में कर दिया हमने H D F C bank, यानी इतने का चेक इशू कर दिया। लेकिन इस एंट्री में कहीं ऐसा मेंशन है कि दस हज़ार चार सौ रुपये में कितनी शुभम वर्मा को मिली, यानी शुभम वर्मा है जो भी है, कितनी शुभम को मिली और कितनी गीता शुक्ला को मिली, ऐसा कहीं इसमें मेंशन है नहीं है। तो पता कैसे चलेगा कि किसको कितनी सैलरी दी, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पर tally prime में या फिर टैली ईआरपी की बात करें, एक ऑप्शन होता है कॉस्ट सेंटर, ठीक है। क्या होता है? कॉस्ट सेंटर। अभी हम देखेंगे तो ये कॉस्ट सेंटर जो फीचर होता है इसमें यहाँ पर हम ये डिफाइन करते हैं कि किसको कितनी सैलरी दी गई है। तो यहाँ पर जो शुभम है और जो गीता शुक्ला है, वैसे तो ये पर्सन है, एम्प्लॉय है, लेकिन टैली के हिसाब से ये कॉस्ट सेंटर है। टैली के हिसाब से ये क्या होंगे? कॉस्ट सेंटर होंगे। जैसे सैलरी क्या है, सैलरी एक अकाउंट है जिसे हम लेजर बोलते हैं, और जब सैलरी का लेजर हम बनाते हैं तो ये अंडर जाता है इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के। किसके अंडर जाता है? इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के। तो जो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं ग्रुप। इसको क्या बोलते हैं? ग्रुप बोलते हैं टैली में। इसी तरह से शुभम और जो गीता शुक्ला है इनको हम सैलरी दे रहे हैं, ये एम्प्लॉय हैं, इसलिए यहाँ पर इनको जो है कॉस्ट सेंटर में रखा जाएगा और इनको हम बोले, बोलते हैं कॉस्ट सेंटर। ध्यान रखना इस बात का, कॉस्ट सेंटर हो गया। तो यहाँ पर हम कॉस्ट सेंटर क्रिएट करेंगे इन दोनों का, और कॉस्ट सेंटर जब बनाते हैं तो हमें ज़रूरत पड़ती है कॉस्ट कैटेगरी की। किसकी ज़रूरत पड़ती है? कॉस्ट कैटेगरी की। कॉस्ट कैटेगरी क्या है? तो कॉस्ट कैटेगरी कुछ नहीं है जो कि कॉस्ट सेंटर को थोड़ा सा अलग करता है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल क्या है आपको हम समझाते हैं। देखिए मान लेते हैं सैलरी है और सैलरी यहाँ पर आपके पास मान लेते हैं पाँच एम्प्लॉई हैं। कितने हैं? पाँच एम्प्लॉई हैं ऐसे करके, और सभी की salary different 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 है। और इसी तरह से आप देते हैं रेंट, ठीक है, रेंट भी देते हैं, सैलरी भी देते हैं। तो जो रेंट देते हैं कई सारे ऑफिस हैं आपके, मान लेते हैं चार से पाँच ऑफिस हैं आपके और दो से तीन गोडाउन है, तीन से चार गोडाउन है, ठीक है। तो कुल मिला के ये सब रेंट पर हैं। तो लगभग चार से पाँच जगहों पर आप जो है ऑफिस का किराया देते हैं और तीन से चार जगहों पर आप गोडाउन का किराया देते हैं। कुल मिला के इधर हो गई दस एंट्री, यानी दस लोगों को पैसा देते हैं। लेकिन ये पूरा होता रेंट ही है, ये किसमें जाएगा? रेंट एक्सपेंसेस में, अलग बात है। सैलरी देते हैं, मान लेते हैं पाँच से छः एम्प्लॉय हैं या ज़्यादा हो सकते हैं, जैसे फिफ्टीन मान लेते हैं, फिफ्टीन एम्प्लॉय हैं आपके, ठीक है, फिफ्टीन एम्प्लॉय हैं और यहाँ पर दस जगह का आप किराया देते हैं, तो टोटल हो गया पच्चीस, ठीक है। टोटल यहाँ पर आपके हो गए पच्चीस कॉस्ट सेंटर। कॉस्ट सेंटर मतलब पंद्रह अलग अलग एम्प्लॉय हैं जिनकी अलग अलग सैलरी है, और इसी तरह से दस जगहों का आप रेंट देते हैं जिनका किराया अलग अलग है, ठीक है, या अलग अलग पर्सन को देते हैं। क्लियर है, बात समझ आ रही है क्या बोल रहे हैं हम? तो पंद्रह और ये दस कितना हो गया? पच्चीस, यानी पच्चीस लोगों को आप जो है सैलरी और किराया मिला करके देते हैं। तो अगर यहाँ पर जो हम रेंट या फिर सैलरी जिन एम्प्लॉय को देते हैं कॉस्ट सेंटर बना देंगे, तब भी वो वापस आपस में जाके मिक्स हो जाएंगे सैलरी और रेंट वाले। तो इसलिए हम दो कैटेगरी बना लेते हैं, एक सैलरी की और दूसरी रेंट की। तो जो रेंट है वैसे तो एक्सपेंसेज है, लेकिन इसको हम कॉस्ट कैटेगरी में भी डालेंगे, यानी सैलरी और रेंट की कॉस्ट कैटेगरी बनाएंगे और सैलरी के अंदर जितने एम्प्लॉय हैं उनके कॉस्ट सेंटर बनाएंगे और रेंट के अंदर जो, जो भी हम गोडाउन या ऑफिस का रेंट देते हैं उस हिसाब से उसके हम कॉस्ट सेंटर बनाएंगे, ठीक है। चलिए इसको प्रैक्टिकली देखते हैं, सब समझ आ जाएगा, कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर इस एंट्री को अच्छे से देख लें। यहाँ पर क्या है, सैलरी एक्सपेंसेस यानी कि खर्चा किया गया है और वाउचर यहाँ पर पेमेंट होने वाला है। तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर हमें क्या करना है, कॉस्ट सेंटर ऑप्शन जो है वो ऑन करना है, ठीक है। ऑन करने के लिए यहाँ पर हमें प्रेस करना है एफ इलेवन। क्या प्रेस करना है? एफ इलेवन की, ठीक है। आपको याद होगा हमने बताया था जब हमने कंपनी क्रिएट की थी तो ये हमारे सामने जो करंट टाइम में ऑप्शन आ रहे हैं ये तब भी आए थे और हमने आपको बताया था कि इसमें से जो कॉस्ट सेंटर है इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन उस टाइम हमने ऑन नहीं किया था, अभी ऑन कर रहे हैं। पहले भी ऑन कर लेते तब भी कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन यहाँ पर हम अभी इसको ऑन कर ले कर ले रहे हैं। तो ऑन करने के लिए यहाँ पर आपको सिंपली यस करना है। सबसे पहले हमने क्या किया, एफ इलेवन फंक्शन की प्रेस की, फिर यहाँ पर इनेबल कॉस्ट सेंटर, इसको यहाँ पर हमने यस कर लिया। तो कॉस्ट सेंटर क्या है, इसकी क्या ज़रूरत है वो तो आपको पता चल गया, अब यूज कैसे करेंगे वो हम बताने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने कॉस्ट सेंटर को ऑन कर लिया और फाइनली इसको हम जो है एक्सेप्ट कर लेंगे, या कंट्रोल ए से भी एक्सेप्ट कर सकते थे, ये एक्सेप्ट हो गया, ठीक है। अब कॉस्ट सेंटर एक्सेप्ट हो गया। अब यहाँ पर हमें दो कॉस्ट कैटेगरी बनानी है। कॉस्ट कैटेगरी क्या है हमने बता दिया, एक सैलरी के लिए एक रेंट के लिए। लेकिन अगर यहाँ पर अगर हम ध्यान से देखेंगे तो रेंट यहाँ पर हमारे पास ज़्यादा गोडाउन ही नहीं है, मतलब ज़्यादा ऑफिस है ही नहीं, सिर्फ एक ऑफिस है, सिंगल एक ऑफिस है। और आपका जो सैलरी की बात करें तो सिर्फ दो ही एम्प्लॉय हैं, सिर्फ दो एम्प्लॉय हैं। तो यहाँ पर वैसे तो हमें कॉस्ट कैटेगरी की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हाँ कॉस्ट सेंटर की ज़रूरत है कि किस एम्प्लॉय को कितनी सैलरी दी, लेकिन कॉस्ट कैटेगरी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। लेकिन फिर भी यहाँ पर हम कॉस्ट कैटेगरी बनाएंगे, लेकिन हम सिर्फ सैलरी की बनाएंगे, रेंट की नहीं बनाएंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर बताते हैं कॉस्ट कैटेगरी कैसे बनानी है।
उसके लिए आपको एस्केप बटन से वापस आना है, ठीक है, एस्केप से वापस आ जाना है। जो भी आपको tally prime में क्रिएट करना है उसके लिए डायरेक्ट आपको जाना है क्रिएट में। क्या क्रिएट करना है, देखिए कॉस्ट सेंटर हमने ऑन किया था तो यहाँ पर ये कॉस्ट सेंटर शो हो रहा है, ठीक है, लेकिन कॉस्ट कैटेगरी का ऑप्शन शो नहीं हो रहा है। उसके लिए हमें शो मोर पे क्लिक करना है यहाँ पे, और फिर उसके बाद शो इनएक्टिव वाले ऑप्शन पर भी यहाँ पर जो है क्लिक करना है। दोनों ऑप्शन ऑन करेंगे तो इसमें आप ढूंढेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा कॉस्ट कैटेगरी का ऑप्शन। तो यहाँ पर ढूंढते हैं, ये देखिए यहाँ पर मिल गया कॉस्ट कैटेगरी, ठीक है। तो यहीं पर आपको कॉस्ट कैटेगरी पर एंटर करना है और यहाँ पर आपको इसको क्रिएट करना है, ठीक है, क्रिएट न्यू, और यहाँ पर बना लेनी है कॉस्ट कैटेगरी सैलरी के लिए, सैलरी एंटर। और यहाँ पर इन ऑप्शंस के बारे में हम बात करेंगे। अभी फिलहाल इसको हम ऐसे ही एक्सेप्ट करते हैं। सैलरी की हमने कॉस्ट कैटेगरी बना ली। अब चाहें तो आप रेंट की बना सकते हैं इसी तरीके से, लेकिन यहाँ पर हम रेंट की अभी नहीं बनाएंगे, जरूरत नहीं है। अब यहीं से हम कॉस्ट सेंटर में जाकर के कॉस्ट सेंटर भी क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। तो कॉस्ट सेंटर हमारे दो ही हैं, एक है हमारे शुभम। देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमें कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, ठीक है। यहाँ पर पूछ रहा है कि जो कॉस्ट सेंटर आप बनाने जा रहे हैं वो उसकी कॉस्ट कैटेगरी क्या है। तो आप चाहें तो उसको प्राइमरी कॉस्ट सेंटर में रख सकते हैं, प्राइम मतलब प्राइमरी कॉस्ट कैटेगरी में रख सकते हैं। प्राइमरी का मतलब वो किसी के अंडर नहीं जाएगा, मेन रहेगा, लेकिन हम तो इसको सैलरी में रखेंगे, तो इसलिए यहाँ पर हमने सैलरी सेलेक्ट कर ली। अब यहाँ पर कॉस्ट सेंटर का नेम आएगा यानी कि शुभम, और एंटर करेंगे। यहाँ पर अंडर इसको हम प्राइमरी रखेंगे। अब चाहें तो यहाँ पर भी हम ग्रुप बना सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा सा एडवांस चला जाएगा, तो इसके बारे में हम बात करेंगे कभी, ठीक है। एंटर करते हैं और इसको एक्सेप्ट करते हैं, तो हमने बना लिया शुभम। और दूसरा यहाँ पर कौन था, गीता, ठीक है। तो यहाँ पर हम शॉर्ट में रखते हैं गीता और इसको भी हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर कॉस्ट सेंटर और कॉस्ट कैटेगरी दोनों चीज़ें हमने बना ली हैं, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। अब वापस चलते हैं अकाउंटिंग वाउचर में बस, और यहाँ पर एंट्री करते हैं। तो सैलरी का भी हमें लेजर बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पर वाउचर पेमेंट ऑलरेडी लगा है, यहाँ पर बनाते हैं सैलरी का लेजर, सैलरी एक्सपेंसेस, ठीक है। सैलरी एक्सपेंसेस का नॉर्मल लेजर जैसे बनता है वैसे बनाएंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा नया, कॉस्ट सेंटर और एप्लीकेबल। ये ऑप्शन जो है ये आपको यहाँ पर नया मिलेगा, किसकी वजह से, जो हमने वहाँ पर कॉस्ट सेंटर ऑन किया है उसकी वजह से, ठीक है। लेकिन अगर फिर भी आप में ये अभी अभी भी नहीं आ रहा है, वहाँ से एफ इलेवन से कॉस्ट सेंटर ऑन करने के बाद में भी ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा, तो उसके लिए यहाँ पर आपको प्रेस करना है एफ ट्वेल्व, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या प्रेस करना है, एफ ट्वेल्व। ध्यान देना कहाँ पर प्रेस करना है, जब आप लेजर क्रिएट कर रहे हैं सिर्फ उसी टाइम आपको एफ ट्वेल्व की प्रेस करनी है, ठीक है। यहाँ पर एफ ट्वेल्व की प्रेस की और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा apply cost centre for ledger. यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ऑप्शन आपको मिलेगा apply cost centre for ledger, इसको यहाँ से यस कर लेना है, ठीक है। इसे यहाँ से यस कर लेना है। अगर इसे यहाँ से आप नो कर देंगे, देखिए हमने नो किया और एक्सेप्ट कर लिया, तो वो वाला ऑप्शन आपको यहाँ पर देखिए नहीं मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम वापस से इसको जो है यस कर लेते हैं, तो यहाँ पर इसको भी हमने यस कर लिया है, तो ये ऑप्शन आपको मिल जाएगा, क्लियर है। तो यहाँ पर होगा क्या कि जब भी आप लेजर अब बनाएंगे तो एक ऑप्शन यहाँ पर आपको ये हर लेजर में मिलेगा, तो उसके लिए जिसमें आपको ज़रूरत है कॉस्ट कॉस्ट सेंटर की वहाँ पर ऑन करना है, जहाँ नहीं ज़रूरत है वहाँ पर इसे ऑफ करना है, ठीक है। तो अभी फिलहाल तो सैलरी एक्सपेंसेस में जरूरत है, इसलिए यहाँ पर इसको हम यस करेंगे और एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और इसको एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर हम डालते हैं कि सैलरी हमने कितनी दी, दस हज़ार चार सौ रुपये। तो जैसे यहाँ पर हम डाल के एंटर करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पर जो है वो कॉस्ट कैटेगरी का ऑप्शन आ जाएगा, यानी कॉस्ट सेंटर वाली डिटेल फिल करने को आएंगी। तो यहाँ पर हमें फिल करना है। और अगर ये ऑप्शन आप में नहीं आ रहा है मतलब इस तरह से, तो आप समझ जाइए कि लेजर बनाते टाइम आपने इस ऑप्शन को यस नहीं किया होगा, ठीक है।
यहाँ पर इस ऑप्शन को यस नहीं किया होगा तो वो डिटेल नहीं आएंगी, और अगर यहाँ पर वो ऑप्शन नहीं आ रहा है तो उसके लिए हमने बता दिया है एफ ट्वेल्व की प्रेस करनी है और यहाँ से ऑन कर लेना है, और ठीक है, और एफ इलेवन की प्रेस करके वहाँ से तो कॉस्ट सेंटर ऑन ही करना है। फिलहाल यहाँ पर एंटर करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर हमें कॉस्ट कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। यहाँ पर देख सकते हैं कॉस्ट कैटेगरी, फिर उसके बाद नेम ऑफ कॉस्ट सेंटर और फिर उसके बाद अमाउंट, ठीक है। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करते हैं कॉस्ट कैटेगरी हमारी है सैलरी की, यहाँ पर देखिए सैलरी एंटर किया। फिर उसके बाद यहाँ पर नेम ऑफ कॉस्ट सेंटर, तो नेम ऑफ कॉस्ट सेंटर में एक है शुभम, शुभम को कितनी दी है सैलरी यहाँ पर हम डिफाइन कर सकते हैं अलग अलग, छः हज़ार पाँच सौ रुपये दी, छः हज़ार पाँच सौ रुपये, और एंटर करते हैं यहाँ पर गीता, ठीक है। तो जैसे गीता का डाल के एंटर करेंगे ऑटोमेटिक आ जाएगा उनतालीस सौ। क्यों आ जाएगा? क्योंकि दस हज़ार चार सौ रुपये टोटल हमने डाला ही है, उसमें से छः हज़ार पाँच सौ निकाल दिया तो एक ही बचा। अगर कोई और होता तो यहाँ पर गीता का अमाउंट चेंज करके एंटर करते तीसरा एम्प्लॉय आ जाता। फिलहाल तो दो ही हैं, तो एंटर करते हैं और यहाँ पे एक्सेप्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जब आप ट्रायल बैलेंस में देखेंगे तो सैलरी एक्सपेंसेस टोटल दस हज़ार चार सौ दिखाएगा, लेकिन कॉस्ट सेंटर में पता चल रहा है कि किसको कितनी दी गई है, ठीक है। तो ये फीचर है कॉस्ट सेंटर जो कि आप समझ चुके होंगे। कोई कन्फ्यूजन है तो आप यहीं से वीडियो रिपीट कर लें, सब कुछ समझ आ जाएगा, बहुत ही ईजी है, ठीक है। चलिए यहाँ पर फिलहाल क्रेडिट में आपका H D F C bank हो जाएगा क्योंकि चेक से पेमेंट किया गया है और इसको भी हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो ये एंट्री आपकी कंप्लीट हो गई, ठीक है। चलिए वापस आते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मिस्टर वर्मा ने एक बिल जो है वो रिसीव किया है एंड पे किया है मोबाइल फ़ोन बिल, यानी कि टेलीफोन का जो बिल है वो इन्होंने पे किया है बारह सौ पचास रुपये इन कैश, यानी नगद भुगतान कर दिया, ठीक है। तो सीधी सी बात है कि यहाँ पर डेबिट में आपका हो जाएगा टेलीफोन एक्सपेंसेस। डेबिट में क्या होगा, टेलीफोन एक्सपेंसेस या मोबाइल फ़ोन बिल, जिस भी नाम से आप लेजर बनाना चाहे बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। बस ध्यान रखना है कि ये नहीं कि यहाँ पर टेलीफोन एक्सपेंसेस कर दिया और नेक्स्ट मंथ में जब हमने भुगतान किया तो वहाँ पर हम जो है ढूंढ रहे हैं मोबाइल फ़ोन बिल नाम का नहीं मिला तो नया लेज़र बना डाला, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। आपको ध्यान रखना है, मतलब यहाँ पर टेलीफोन का बिल दे रहे हैं तो इसका मतलब टेलीफोन मोबाइल फ़ोन एक ही बात है, ठीक है। तो डेबिट में यहाँ पर आपका हो जाएगा टेलीफोन एक्सपेंसेज और क्रेडिट में यहाँ पर आपका हो जाएगा कैश, ठीक है। क्रेडिट में क्या हो जाएगा, कैश हो जाएगा। और लेजर किसका बनेगा, टेलीफोन एक्सपेंसेस, यानी कि मोबाइल फ़ोन या टेलीफोन जो भी आप लिख रहे हो, ठीक है, उसका लेजर बनेगा। अंडर जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस क्योंकि यहाँ पर भी ये खर्चा ही है। और वाउचर यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, वाउचर होगा पेमेंट, आपको पता चल गया होगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर इसकी एंट्री करते हैं। वाउचर यहाँ पर आपका ऑलरेडी सेट है, यहाँ पर लेजर बनाते हैं सीधे, अल्ट सी किया और यहाँ पर लेजर टेलीफोन एक्सपेंसेज अंडर जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में, लेकिन यहाँ पर ध्यान देना कि कॉस्ट सेंटर जो है यहाँ पर हमें नो रखना है। तो अब लेजर बनाते टाइम इस चीज़ को ध्यान रखना है आपको, ठीक है। यहाँ पर कॉस्ट सेंटर को हम नो कर देंगे और एंटर करेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे, ठीक है। टेलीफोन एक्सपेंसेस बारह सौ पचास रुपये। अब यहाँ पर ये चीज़, ये दिमाग आप लोग मत लगाना कि यहाँ पर कॉस्ट सेंटर ये अब हर बार हर लेज़र में नो करना पड़ेगा, तो लाओ एक काम करते हैं एफ इलेवन में चलते हैं और यहाँ से इसको नो कर देते हैं जो कॉस्ट सेंटर ऑन है, ठीक है। पहली बात तो ये नो होगा नहीं, ठीक है। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पर ये ऑप्शन जो है यूज हो चुका है सैलरी एक्सपेंसेस वाला जब हमने लेजर बनाया था, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल आपको हर लेजर में इसे नो ही करना पड़ेगा, तो यहाँ पर हमने नो कर दिया, ठीक है। और इसे हम एक्सेप्ट करते हैं। टेलीफोन एक्सपेंसेस कितना, बारह सौ पचास रुपये, एंटर करते हैं। क्रेडिट में यहाँ पर कैश है तो क्रेडिट में कैश, और इसको भी एक्सेप्ट करते हैं। ये एंट्री कंप्लीट हो गई।
Next question, mister Verma issue a cheque twelve thousand five hundred to global house, यानी ग्लोबल हाउस को इन्होंने क्या किया है, पे किया है चेक से। चेक इशू करने का मतलब पे किया, तो वाउचर पेमेंट और डेबिट में आपका हाँ जो है ग्लोबल हाउस हो जाएंगे, क्योंकि ये पैसा पा रहे हैं कितना, बारह हज़ार पाँच सौ रुपये। और आपको पता चल गया होगा यहाँ पर हमें क्या करना है, एडजस्ट करना है। तो A G S T refer transaction यहाँ पर वो बता रहा है कि हाँ इनका पुराना बैलेंस जो है वो बारह हज़ार पाँच सौ है। एंटर किया और एडजस्ट कर दिया। क्रेडिट में यहाँ पर H D F C bank है क्योंकि चेक इशू किया गया, और इसको भी हम फाइनली एक्सेप्ट कर लेते हैं। ये एंट्री भी कंप्लीट हो गई। अगला क्वेश्चन है, mister Verma paid eleven hundred in cash toward electricity charge, यानी कि बिजली का बिल दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको कर देंगे इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस आपका डेबिट में हो जाएगा क्योंकि ये फर्स्ट टाइम आ रहा है इसलिए लेजर बनेगा। और वाउचर पेमेंट आपको पता चल गया होगा सारी चीज़ें, तो यहाँ पर लेजर बनाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी एक्सपेंसेस अंडर जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के, और यहाँ पर भी कॉस्ट सेंटर नो रहेगा। एंटर करते हैं और इलेक्ट्रिसिटी बिल कितना दिया गया है देख लेते हैं, ग्यारह सौ रुपये दिया गया है, ग्यारह सौ रुपये हो गया। और क्रेडिट में यहाँ पर आपका कैश हो जाएगा, कैश हो गया, और इसको भी हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। आप कंट्रोल ए से भी एक्सेप्ट कर सकते हैं, शॉर्टकट की होती है एक्सेप्ट की। नेक्स्ट टाइम क्या हुआ, mister Verma received a further advance of rupees twenty five thousand from silver service by cheque, refer transaction number ten. यानी कि यहाँ पर आपको पता चल गया होगा कि जो सिल्वर सर्विस से हमारा कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था अप्रैल मंथ में, ठीक है, तो वहाँ पर तो हमें पच्चीस हज़ार रुपये एडवांस मिला ही था, आपको याद होगा। लेकिन यहाँ पर हमें फिर से एक बार जो है एडवांस रिसीव्ड हुआ है बाई चेक, यानी चेक के द्वारा पच्चीस हज़ार रुपये हमें और मिला है, ठीक है। तो अगर आपको याद नहीं है तो आप रेफर ट्रांजेक्शन नंबर टेन पर जाके उसको देख सकते हैं। फिलहाल आपको याद होगा तो यहाँ पर हमें पच्चीस हज़ार रुपये फिर से एडवांस मिला है, तो यहाँ पर इसकी एंट्री करते हैं तो वाउचर रिसिप्ट हो जाएगा क्योंकि पैसा मिल रहा है। क्रेडिट में यहाँ पर आपको याद होगा, यहाँ पर होगा एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू, ठीक है, एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू क्योंकि इसको हमने करंट लाइबिलिटीज़ में रखा था, तो वही चीज़ है यहाँ पर पच्चीस हज़ार हमें एक बार और मिल रहा है। और डेबिट में H D F C bank हो जाएगा क्योंकि चेक मिला और इसको भी हमने एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। तो टोटल हमें पचास हज़ार रुपये एडवांस अभी तक मिल चुका है, याद रखना इस बात को। अगला क्वेश्चन है, mister Verma reimbursed conveyance bill amounting to rupees six hundred fifty in cash to Geeta Shukla. यहाँ पर मिस्टर वर्मा ने क्या किया है, कन्वेंस बिल जो है इसे पे किया है, ठीक है। अब कन्वेंस बिल क्या होता है, तो देखिए कन्वेंस एक प्रकार का खर्चा होता है, ठीक है। कन्वेंस क्या होता है, एक प्रकार का खर्चा होता है। पता कैसे चलेगा कि कन्वेंस खर्चा है, तो जब भी हम रियल लाइफ में वर्क करते हैं, एक बिजनेस में काम कर रहे होते हैं, तो वहाँ पर सारी चीज़ें हमें पता होती हैं कि किससे हम उधार ले रहे हैं या किसको उधार दे रहे हैं, ठीक है, या फिर हमारे बिजनेस से जो पैसा जा रहा है वो क्यों जा रहा है, क्या वो खर्चा हो रहा है या उसके बदले हमारे बिजनेस में कोई संपत्ति आ रही है, ठीक है, या हमारे बिजनेस में जो पैसा आ रहा है वो क्यों आ रहा है, कोई हमें एडवांस दे रहा है, ठीक है, या फिर आ, हमें इनकम हो रही है, तो ये सारी चीज़ें हमें वहाँ पर पता होती हैं। फिलहाल यहाँ पर आप इतना समझ लें, कन्वेंस एक प्रकार का खर्चा है, तो यहाँ पर डेबिट में आपका हो जाएगा कन्वेंस एक्सपेंसेज और क्रेडिट में कैश हो जाएगा क्योंकि नगद दे रहे हैं। लेजर कन्वेंस एक्सपेंसेस का बनेगा और अंडर इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के ही जाएगा क्योंकि सभी प्रकार के खर्चे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाते हैं, ठीक है, मतलब जो इनडायरेक्ट वाले होते हैं। तो यहाँ पर वाउचर आपका पेमेंट हो जाएगा। वाउचर कौन सा होगा, पेमेंट होगा। सारी चीज़ें पता चल गई, लेकिन यहाँ पर आप एक चीज़ देखेंगे कि इसमें गीता शुक्ला को मेंशन किया गया है। तो देखिए कन्वेंस एक प्रकार का खर्चा तो है, लेकिन हो ये जो पैसा है वो गीता शुक्ला को ये दे रहे हैं, तो हो सकता है गीता शुक्ला को दे रहे हो कि भाई ये खर्चा तुमने किया है तो ये पैसा तुम अपने पास रखो। लेकिन गीता शुक्ला को यहाँ पर हम मेंशन नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? क्योंकि हमारे बिजनेस से छः सौ पचास रुपये कैश जा रहा है, तो हमसे बिजनेस सिर्फ इतना ये पूछ रहा है कि ये छः सौ पचास किस मतलब क्यों जा रहा है, ठीक है। तो छः सौ पचास क्यों जा रहा है? क्योंकि ये डेबिट में हमने कन्वेंस कर दिया, बता दिया कि हाँ ये कन्वेंस खर्चा है, और क्रेडिट में यहाँ पर छः सौ पचास रुपये आपका कैश है, यानी कन्वेंस के लिए जा रहा है और कैश जा रहा है, सीधी सी बात है। अब ये जो कैश है वो जा तो रहा है, लेकिन किसको मिल रहा है? गीता शुक्ला को मिल रहा है, किसको मिल रहा है इससे नहीं मतलब है, ठीक है, इससे बिजनेस को नहीं मतलब है कि ये कैश किसे मिल रहा है, क्लियर है। लेकिन हाँ, जब हम उधार लेते हैं किसी से, जैसे आपको याद होगा कि हमने ग्लोबल हाउस से या इंक एंड पेपर पब्लिशर से उधार लिया था, तो वहाँ पर मतलब था, तो वो तो मतलब होगा ही क्योंकि वो उधार की बात थी। और जब हमने उनको पे किया तो फिर उनको डेबिट में भी किया, डेबिट में ग्लोबल हाउस किया, ताकि बिजनेस को पता चले कि जो बारह हज़ार पाँच सौ रुपये जो जा रहा है वो ग्लोबल हाउस को जा रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ होती है। तो फिलहाल यहाँ पर गीता शुक्ला को एंट्री में मेंशन करने की कोई ज़रूरत नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर डेबिट में कन्वेंस और क्रेडिट में cash, voucher payment, under indirect expenses, सारी चीज़ें पता चल गई। चलिए तो यहाँ पर इसका फटाफट लेजर बना लेते हैं। तो यहाँ पर वाउचर आपका पेमेंट हो जाएगा, लेजर बनेगा कन्वेंस एक्सपेंसेज का और अंडर जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, कॉस्ट सेंटर यहाँ पर नो रहेगा और इसको भी हम एक्सेप्ट करते हैं। कितना है? छः सौ पचास रुपये क्रेडिट में आपका कैश हो गया और एक्सेप्ट हो गई, ठीक है। देखिए एंट्री को समझने और समझाने में टाइम लगता है, करना बहुत ही ईजी है। देखिए तुरंत हो गए, दस सेकंड भी नहीं लगे, ठीक है। फिर mister Verma paid 150 in cash toward miscellaneous office expenses, तो ये भी देखिए खर्चा ही है। अब मिसलेनियस एक्सपेंसेस क्या होते हैं? तो मिसलेनियस एक्सपेंसेस छोटे छोटे खर्चे होते हैं, ठीक है। मिसलेनियस एक्सपेंसेस छोटे छोटे खर्चे होते हैं, ध्यान रखना इस बात का। छोटे छोटे जैसे मान लेते हैं एक महीने के अंदर कोई आया, कोई गेस्ट आया, ठीक है, तो उसके लिए हमने जो है थोड़ा ब्रेकफास्ट और लंच वगैरह हमने अरेंज किया, ठीक है, चाय वगैरह, तो इसमें जो छोटे छोटे खर्चे होते हैं उसको भी हम रिकॉर्ड करके रखते हैं, ठीक है। बिजनेस से एक रुपया भी अगर इधर से उधर होता है तो वहाँ पर उसकी भी एंट्री की जाती है, ध्यान रखना, ठीक है। तो क्या हुआ कि छोटे मोटे खर्चे पूरा एक में जोड़ दिया और बोल दिया उसको मिसलेनियस एक्सपेंसेस, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पता है कि ये मिसलेनियस एक्सपेंसेस क्या होगा, डेबिट होगा, और क्रेडिट में यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, कैश हो जाएगा क्योंकि नगद है। लेजर मिसलेनियस का बनेगा, अंडर जाएंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंडर किसके जाएंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस, और वाउचर यहाँ पर आपका हो जाएगा पेमेंट, वाउचर क्या हो जाएगा, पेमेंट हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, वो क्या है, देखिए मिसलेनियस, यहाँ पर ये मिसलेनियस आप नेम देख रहे होंगे, इसी नाम का एक ग्रुप भी होता है, ठीक है, जो 28 ग्रुप है आपको याद होगा, उसमें एक मिसलेनियस एक्सपेंसेज असेट्स नाम का एक ग्रुप होता है। तो आप ये मत समझना कि यहाँ पर मिसलेनियस है तो ये मिसलेनियस एक्सपेंसेज में जाएगा, नहीं, ये मिसलेनियस एक्सपेंसेज जरूर है लेकिन ये जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज में, ठीक है। मिसलेनियस एक्सपेंसेस असेट्स में वो संपत्तियां मतलब वो चीज़ें जाती हैं जो बिजनेस स्टार्ट होने से पहले जो खर्चे किए जाते हैं। जैसे हमने बताया था उसमें कि जैसे लोगो बनवाया कंपनी का, कंपनी का डोमेन है, कंपनी का रजिस्ट्रेशन है, तो इसमें जो खर्चा होता है वो जाता है मिसलेनियस एक्सपेंसेस असेट्स में, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको। तो यहाँ पर फिलहाल ये मिसलेनियस जो है वो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाएगा। चलिए यहाँ पर इसकी एंट्री करते हैं, डेढ़ सौ रुपये की है मिसलेनियस एक्सपेंसेस, यहाँ से इसको कॉपी करते हैं और लेज़र बनाते हैं, वाउचर पेमेंट ऑलरेडी लगा था, miscellaneous expenses under indirect expenses accept किया और कितना है डेढ़ सौ रुपये क्रेडिट में यहाँ पर आपका हो जाएगा कैश, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, mister Uma received rupees fifteen thousand as consulting revenue in cash from Omega Infotech. यहाँ पर देखिए इनकी इनकम हुई। मिस्टर वर्मा ने क्या किया, पंद्रह हज़ार रुपये का चेक जो है वो रिसीव किया है, चेक नहीं रिसीव किया, कैश रिसीव किया, यानी इन कैश है। तो मिस्टर वर्मा ने पंद्रह हज़ार रुपये जो है नगद प्राप्त किए हैं। किस लिए प्राप्त किए हैं, कंसल्टिंग रेवेन्यू के लिए। किससे प्राप्त किए हैं, ओमेगा इन्फोटेक से, यानी कि मिस्टर वर्मा ने जो है ओमेगा इन्फोटेक को सर्विस दी होगी और सर्विस पूरी हो गई। ओमेगा इन्फोटेक ने पंद्रह हज़ार रुपये नगद दे दिया और हमें इसकी एंट्री करनी है, यानी कि यहाँ पर क्या हुआ, कंसल्टिंग रेवेन्यू यानी कि पेवर इनकम हुई है, ध्यान रखना, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि जो सिल्वर सर्विस थे उनसे तो कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था, पैसा एडवांस मिला दो बार पच्चीस पच्चीस हज़ार करके, ठीक है। ओमेगा इन्फोटेक डायरेक्ट आ गए, तो ऐसा नहीं है, उनका हो सकता है कि उनका पचहत्तर हज़ार रुपये की सर्विस दी गई थी, इसलिए उनका मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ और धीरे धीरे सर्विस हो रही है। इनकी कोई छोटी मोटी सर्विस होगी तो कॉन्ट्रैक्ट साइन करने की बात और उन्होंने पैसा एडवांस नहीं दिया होगा, सीधे सीधे सर्विस दे दी और फिर उसके बाद जब पैसा दिया तो डायरेक्ट एंट्री आ गई, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है आपको। तो फिलहाल यहाँ पर कंसल्टिंग रेवेन्यू फाइनली हमारी इनकम हुई है, ठीक है। हमने यहाँ पर सर्विस को सेल किया है, ठीक है, ये एंट्री पास करनी है। तो यहाँ पर कंसल्टिंग रेवेन्यू ये आपका हो जाएगा क्रेडिट, क्योंकि इनकम होती है क्रेडिट, ठीक है। और डेबिट में आपका हो जाएगा कैश, डेबिट में क्या हो जाएगा, कैश हो जाएगा, ध्यान रखना, क्योंकि पैसा बिजनेस के पास आ रहा है और इनकम हमेशा क्रेडिट होती है, ठीक है। और लेजर किसका बनेगा, लेजर आपका बनेगा कंसल्टिंग रेवेन्यू का, ठीक है। अब कंसल्टिंग रेवेन्यू क्या है, तो हमने आपको बताया था कि कंसल्टिंग हमारी जो सर्विस है, मतलब कंसल्टेंसी सर्विस है, उसी का यहाँ पर हमने नया नाम रख दिया कंसल्टिंग, यानी कंसल्ट करने के बाद जो हमें रेवेन्यू होती है वही नाम रखा कंसल्टिंग रेवेन्यू का मतलब इनकम, ठीक है। तो कंसल्टिंग रेवेन्यू यहाँ पर रख दिया, बाकी इसका आप कुछ भी रख सकते हैं। कई लोग जो है अपने सर्विस को जब सेल करते हैं तो सर्विस का नाम नहीं लिखते, सीधे सेल लिख देते हैं। देखिए यहाँ पर इस एंट्री को हम इस तरीके से भी कर सकते हैं, यहाँ पर हम कंसल्टिंग रेवेन्यू की जगह पर क्रेडिट में यहाँ पर हम जो है सेल्स भी कर सकते हैं, क्रेडिट में यहाँ पर हम सेल्स भी कर सकते हैं और डेबिट में यहाँ पर हम कैश भी कर सकते हैं। इस तरीके से भी कर, कर सकते हैं और कई लोग करते हैं, ठीक है। क्रेडिट में सेल्स और डेबिट में कैश। यहाँ पर जो सर्विस का नाम है वो नहीं रखे, सीधे यहाँ पर सर्विस को सेल की, इसलिए क्रेडिट में सेल कर दिया, ठीक है। अब जब यहाँ पर सेल करेंगे तो जब लेजर इसका बनेगा, सेल का लेजर बनेगा, तो ये अंडर, जाहिर सी बात है लेजर बनेगा तो अंडर होगा। तो जब अंडर यहाँ पर हम डिफाइन करेंगे तो हम इसको सेल्स अकाउंट में भी रख सकते हैं और या फिर इसको हम डायरेक्ट इनकम में भी रख सकते हैं, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे दोनों अलग अलग हैं तो बैलेंस में भी डिफरेंस आएगा, नहीं। देखिए जो हमारी डायरेक्ट इनकम होती है वो तो डायरेक्ट इनकम होती ही है, लेकिन जो हमारा सेल्स होता है वो भी इनकम ही होता है, ठीक है। यानी कि जो सेल है या डायरेक्ट इनकम है ये इनकम ही मानी जाती है। और इसी तरह से जब हम परचेज करते हैं तो वो हमारा एक्सपेंसेस माना जाता है, ठीक है। परचेज से सेल माइनस की जाती है, उसके बाद वो एडजस्टमेंट होता है, वो फिलहाल हम बाद में उसके बारे में बात करेंगे। अभी यहाँ पर इसको आप चाहें तो डायरेक्ट इनकम में या सेल में रख सकते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि हमने इसको किस में रखा है। तो इसे यहाँ पर हमने रखा है डायरेक्ट इनकम में, ठीक है। इसे हमने कहाँ रखा है, डायरेक्ट इनकम में रखा है, तो इसे हम सीधे डायरेक्ट इनकम में रखेंगे, सेल्स में नहीं रखेंगे, ठीक है।
क्लियर है। चलिए तो यहाँ पर इस एंट्री को पास करते हैं फटाफट। वाउचर रिसिप्ट होगा क्योंकि यहाँ पर पैसा प्राप्त हो रहा है, वाउचर रिसिप्ट हो गया। क्रेडिट में यहाँ पर आपका कैश हो जाएगा, कितना, पंद्रह हज़ार रुपये कैश हो गया। डेबिट में यहाँ पर क्या होगा आपका कंसल्टिंग रेवेन्यू, जो कि लेजर ही नहीं बना। यहाँ पर जो एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू है ये अलग चीज़ है, ठीक है, ये लाइबिलिटी है, आपको पता है। हमें यहाँ पर नया लेजर बनाना है कंसल्टिंग रेवेन्यू का। कंसल्टिंग रेवेन्यू अंडर ये जाएगा डायरेक्ट इनकम में, किस में जाएगा, डायरेक्ट इनकम में जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे ग्रुप में एक है डायरेक्ट इनकम का और दूसरा है यहाँ पर आप देखेंगे नीचे इनकम डायरेक्ट का, ठीक है। मतलब ये दोनों ही सेम है, ध्यान रखना। आप इनकम डायरेक्ट सेट करें या डायरेक्ट इनकम सेट करें एक ही बात है, ठीक है, वही चीज़ है। तो यहाँ पर हम डायरेक्ट इनकम सेट करते हैं और कॉस्ट सेंटर यहाँ पर नो करेंगे और इसको भी हम एक्सेप्ट कर लेंगे और यहाँ पर ये एंट्री पास हो गई, पंद्रह हज़ार की इनकम हुई, ठीक है। वाउचर यहाँ पर रिसिप्ट होगा। देखिए यहाँ पर एक एरर आ रही है, नो कैश और बैंक अकाउंट डेबिटेड, यानी कि यहाँ पर रिसिप्ट वाउचर में ये बता रहा है कि कोई भी कैश या बैंक अकाउंट डेबिटेड नहीं है। अब ये एरर क्यों आ रही है, देखिए, क्योंकि आपको पता है कि रिसिप्ट वाउचर में क्रेडिट में कैश नहीं हो सकता, ठीक है। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि क्रेडिट में कैश का मतलब होता है कि पैसा जा रहा है, जबकि वाउचर रिसिप्ट है इसका मतलब पैसा आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये गलत हुआ है, तो हमें क्या करना है, क्रेडिट में यहाँ पर कंसल्टिंग रेवेन्यू करना है। क्रेडिट में क्या करना है, कंसल्टिंग रेवेन्यू, क्लियर है, पंद्रह हज़ार रुपये। और डेबिट में यहाँ पर हमें करना है कैश, क्योंकि हमें पैसा मिल रहा है, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, डेबिट में कैश और क्रेडिट में कंसल्टिंग रेवेन्यू। इस एंट्री को एक्सेप्ट करते हैं, ये भी हो गई हमारी इनकम कंप्लीट हो गई, ठीक है, पंद्रह हज़ार की। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, Mister Verma raised an invoice for rupees seventy five thousand on silver services after completion of the service, ठीक है। यहाँ पर अब देखिए, यहाँ पर जो सिल्वर सर्विस है उनकी सर्विस पूरी हो चुकी है, तो मिस्टर वर्मा ने एक बिल बनाया है पचहत्तर हज़ार रुपये का सिल्वर सर्विस के लिए, और सर्विस कंप्लीट होने के बाद में, ठीक है, after completion of the service. फिर silver service paid the balance amount rupees twenty five thousand in cash after deducting the advance refer transaction number ten and twenty one. आपको याद होगा ट्रांजेक्शन नंबर टेन पर पच्चीस हज़ार रुपये एडवांस मिले थे और ट्वेंटी वन पर भी पच्चीस हज़ार रुपये एडवांस मिले थे, यानी पचास हज़ार रुपये टोटल एडवांस मिल चुका है, क्लियर है। और यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट कितने का साइन हुआ था, पचहत्तर हज़ार का, और पच्चीस हज़ार रुपये इन्होंने अभी दे दिया, और साथ ही साथ जो है इनकी सर्विस भी पूरी हो गई। तो अब इस क्वेश्चन को आराम से ध्यान से समझिए यहाँ पर क्या हुआ है, ठीक है। यहाँ पर अभी इनकम हो चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पर इनकम हुई तो यहाँ पर कैसे क्या करना है देखिए, तो एक बार यहाँ पर आपका डेबिट में हो जाएगा कैश, डेबिट में क्या होगा, कैश हो जाएगा, कितना, पच्चीस हज़ार रुपये, क्योंकि भाई पच्चीस हज़ार रुपये तो नकद मिल रहा है ना अभी के अभी, तो पच्चीस हज़ार डेबिट में कैश हो जाएगा तुरंत, पच्चीस हज़ार रुपये हो गया कैश, क्लियर है। फिर यहाँ पर क्या होगा, आगे बता रहे हैं कि डिडक्टिंग द एडवांस, यानी एडवांस से टोटल इनकी इनकम कितनी हुई, इनकम इनकी हुई टोटल पचहत्तर हज़ार रुपये, लेकिन पच्चीस हज़ार रुपये नगद मिले और हमें क्या करना है, पचास हज़ार रुपये डिडक्ट करने हैं। तो डिडक्ट करने का मतलब क्या है कि अभी तक आपको याद होगा कि जब एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू जब आ रहे थे, यानी दो बार हमने उनसे एडवांस लिया था, तो वहाँ पर क्या था कि इनको हम क्रेडिट कर रहे थे, ठीक है, डेबिट में कर रहे थे H D F C bank को, और क्रेडिट में कर रहे थे इनको पच्चीस पच्चीस हज़ार से, याद है ना आपको। तो एक बार क्रेडिट में एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू पच्चीस हज़ार किया, दूसरी बार आया, दूसरी बार किया, तो टोटल क्रेडिट का एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू पचास हज़ार रुपये हो गया कि नहीं हो गया? हो गया। वही हमें यहाँ पे डिडक्ट करना है, इसको बोलते हैं एडजस्ट करना, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्रेडिट में पचास हज़ार से एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू है, हम यहाँ पर डेबिट में कर देंगे। क्लियर है? क्या कर दिया, डेबिट में कितना, पचास हज़ार रुपये हो गया। तो अभी पचहत्तर हज़ार रुपये हो गया डेबिट साइड का, ठीक है। देखिए यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपये नगद मिला और पचास हज़ार रुपये नगद नहीं मिला, लेकिन हमने डिडक्ट कर लिया, यानी कि जो एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू में हमारा बैलेंस लायबिलिटी में साइड में अभी तक पड़ा था उसको हमने ट्रांसफ़र कर लिया यहाँ पर, ठीक है। और फाइनली हमारी इनकम हो गई, क्रेडिट में यहाँ पर कर देंगे किसको, क्रेडिट में कर देंगे कंसल्टिंग रेवेन्यू, कितना, पचहत्तर हज़ार रुपये, ठीक है, कितना, पचहत्तर हज़ार। आप सोच रहे होंगे नगद तो पच्चीस हज़ार मिला, फिर इनकम पचहत्तर कैसे हो गई, तो पचास तो पहले से मिल चुका है ना, तो जो पचास पहले से मिला उसको डेबिट कर दिया, पच्चीस अभी मिला, तो टोटल डेबिट साइड का अमाउंट पचहत्तर हज़ार हो गया और क्रेडिट में इनकम पचहत्तर हज़ार हो गई। पच्चीस नगद मिला, पचास हमने पुराने वाले से काट लिया, ठीक है, जो हमारे पास पहले से लाइबिलिटी साइड में पड़ा था। तो इससे हुआ क्या, इससे हुआ ये कि जो पचास हज़ार रुपये एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू अभी तक क्रेडिट में था, यानी कि जो लाइबिलिटी थी यहाँ पर हमने डेबिट किया, तो ये हो गया जीरो। जीरो क्या हो गया, एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू, ठीक है। और फाइनली हमारी इनकम हो गई पचहत्तर हज़ार। क्लियर है? अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो ठीक है, एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू यहाँ पर हो गया जीरो, लेकिन नगद तो हमें पच्चीस मिला, तो ठीक है पच्चीस कैसे मिला, पचास पहले से मिल चुका है ना। जब ये डेबिट में H D F C bank पच्चीस पच्चीस बार दो बार आया तो पचास तो पहले ही मिल चुका है। तो आई थिंक अब आप पूरा समझ गए होंगे। तो यहाँ पर फाइनली आपको पता चल गया, डेबिट में एक बार आपका कैश हो जाएगा पच्चीस हज़ार से, दूसरी बार यहाँ पर डेबिट हो जाएगा आपका एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू पचास हज़ार से, और तीसरी बार क्रेडिट में यहाँ पर होगा कंसल्टिंग रेवेन्यू पचहत्तर हज़ार रुपये से। लेजर किसी के नहीं बनेंगे, कंसल्टिंग रेवेन्यू का अभी बनाया था जब हमने पचहत्तर हज़ार पंद्रह हज़ार वाली एंट्री की थी, और एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू ये हम बना चुके हैं, ठीक है, मतलब पहले से लेजर बनाए। क्लियर है? चलिए वाउचर यहाँ पर क्या होगा, रिसिप्ट होगा, वाउचर रिसिप्ट होगा क्योंकि यहाँ पर पैसा प्राप्त हो रहा है। क्रेडिट में यहाँ पर फिर से कंसल्टिंग रेवेन्यू एक बार आएगा, कितना, पचहत्तर हज़ार रुपये, और डेबिट में यहाँ पर कैश कितना मिला, पच्चीस हज़ार रुपये ही मिला। नेक्स्ट टाइम ऑटोमेटिक डेबिट आएगा और यहाँ पर हमें सेट करना है एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू। अब आप देखेंगे इनकम हमारी हो गई नब्बे हज़ार, पचहत्तर हज़ार ये प्लस पंद्रह हज़ार इससे पहले हुई थी, और एडवांस कंसल्टिंग रेवेन्यू का बैलेंस हो गया जीरो, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर इस एंट्री को भी हमने फाइनल कंप्लीट कर लिया, इसको भी हम एक्सेप्ट कर लेते हैं और ये एक्सेप्ट हो गई। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Mister Verma withdraw rupees six thousand cash for personal use, यानी छः हज़ार रुपये निजी खर्च के लिए निकाला है। तो विड्रॉ का लेजर बन चुका है पहले से ही, ठीक है। यहाँ पर पर्सनल यूज ध्यान रखना है, पर्सनल यूज के लिए निकाला है, यानी कि ये वाउचर पेमेंट हो जाएगा। डेबिट में यहाँ पर विड्रॉल्स हो जाएगा छः हज़ार रुपये और क्रेडिट में यहाँ पर कैश हो जाएगा क्योंकि नगद लिया और ये एंट्री भी पास हो गई, कंप्लीट हो गई, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये सारी एंट्री हमने मई की कर ली है। फटाफट रिपोर्ट चेक करते हैं और अगर कोई दिक्कत या कोई कंफ्यूजन है तो वीडियो रिपीट करें, ध्यान से देखेंगे, सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी क्योंकि हमने डिटेल में एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर अब चलते हैं और रिपोर्ट चेक करते हैं। रिपोर्ट कैसे देखना है आपको पता है, डे बुक में जाकर यहाँ से आप देख सकते हैं ये मई की एंट्री है, ठीक है, ये मई की एंट्री है, डे बुक है यहाँ से।
अगर आप चाहते हैं कि अप्रैल की देखना तो F2 बटन प्रेस किया, एक माइनस चार तो ये अप्रैल की एंट्री आ गई, एक माइनस पाँच ये मई की एंट्री आ गई। और अप्रैल और मई दोनों की एक साथ देखनी है तो उसके लिए यहाँ पर आपको प्रेस करना है अल्ट के साथ में F2, अल्ट के साथ F2 और यहाँ सेट करना है एक चार, ठीक है, एक चार और यहाँ सेट करना है आपको एक पाँच। तो यहाँ पर आप देखेंगे अप्रैल और मई दोनों महीने की एंट्री यहाँ पर आपके सामने मिल जाएंगी, ठीक है। चलिए वापस आते हैं, फिलहाल डे बुक हो गया, प्रॉफिट, फिर चलते हैं ट्रायल बैलेंस। तो ट्रायल बैलेंस यहाँ पर ये रहा आपका, टोटल आ रहा है यहाँ पर 3,90,000 और यहाँ पर कैश और बैंक, यहाँ पर आपको ट्रायल बैलेंस हर महीने का चेक करना है, ध्यान रखना, गलती नहीं करनी है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए अप्रैल मंथ का ट्रायल बैलेंस हमने चेक किया था तो वो सही था, और अब यहाँ पर मान लेते हैं कि अगर मई मंथ में कोई अमाउंट गलत आ रहा है तो इसका सीधा मतलब है कि अप्रैल जब पूरी तरीके से सही था और अभी देख रहे हैं तो यहाँ पर गलत आ रहा है, इसका मतलब कि हमारी गलती कहाँ पर हुई है, मई में गलती हुई है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मई की एंट्री एक बार चेक करनी होगी अगर आपका ट्रायल बैलेंस गलत आता है तो, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर दो तीन मंथ जो है कंप्लीट हो जाएं, फिर उसके बाद जुलाई अगस्त में हम जो है गलतियाँ करेंगे, ठीक है, जिससे क्या होगा कि ट्रायल बैलेंस गलत होगा, फिर हम आपको ट्रायल बैलेंस सही करना बताएंगे, ठीक है, जुलाई अगस्त में, अभी नहीं वरना आप कंफ्यूज हो जाएंगे ज़्यादा। तो फिलहाल यहाँ पर आप इस ट्रायल बैलेंस से अपने ट्रायल बैलेंस को मैच कर लें, यहाँ पर एक एक अमाउंट को चेक करें कि क्या गलत है क्या सही है, अगर सही है तो ठीक है। और ख़ास करके आपको यहाँ पर कैश और बैंक जो है वो ज़रूर चेक करनी है कि कैश कितना आ रहा है और बैंक कितना आ रहा है हर महीने का, ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि सारी चीज़ें सही हो लेकिन कभी-कभी कैश और बैंक में मिस्टेक होती है। तो यहाँ पर देखिए जो ट्रायल बैलेंस हमने यहाँ पर भी दे रखा है, इसको आप मैच कर लें। तो ये ट्रायल बैलेंस टोटल 3,90,000 आ रहा है और यहाँ पर कैश और बैंक सारी चीज़ें सही हैं, ओके हैं। और ये आपका यहाँ पर profit and loss account, balance sheet सारी चीज़ें हैं, तो ये भी आप यहाँ से देख सकते हैं। कैसे देखना है आपको पता है, यहाँ पर चलना है, बैलेंस शीट ये रही, अल्ट के साथ एफ वन डिटेल में आ जाएगी, अल्ट एफ वन के साथ, ठीक है। और ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है। तो देखिए यहाँ पर इस महीने हमारी इनकम हुई, ठीक है, यहाँ पर इनकम कितनी हुई 90,000 की, और यहाँ पर खर्चा कितना हुआ है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 35,300 रुपये टोटल खर्चा हुआ है। तो प्रॉफिट कितना हुआ 54,700 रुपये, ठीक है। अब एक चीज़ का ध्यान रखना है, ठीक है, क्या ध्यान रखना है, ये जो आपका प्रॉफिट या लॉस जो भी यहाँ पर आपके सामने अभी दिखा रहा है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, ये आपका नेट प्रॉफिट दिखा रहा है, तो ये नेट प्रॉफिट आपका सिर्फ मई मंथ का नहीं है, ये अप्रैल और मई दोनों का है, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। इसमें जो इनकम है वो अप्रैल प्लस मई दोनों मंथ की, हालांकि अप्रैल में इनकम नहीं हुई थी वो अलग बात है, लेकिन होती तब भी अप्रैल और मई दोनों मंथ की यहाँ पर इनकम जुड़ती, ठीक है। और जो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सपेंसेज, इसमें अप्रैल और मई दोनों मंथ के एक्सपेंसेज हैं, आप देखेंगे स्टेशनरी एक्सपेंसेज 18,500 ये रहा, ठीक है, तो ये पिछले महीने का है फिर भी जुड़ा है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट मई का देखना तो उसके लिए यहाँ पर आपको जो है F2 बटन प्रेस करना और डेट चेंज कर लेनी है, ठीक है। यहाँ पर आपको सेट करना है एक माइनस पाँच से एक माइनस पाँच तक ही देखना है, ऐसा इसलिए क्योंकि हमने सारी एंट्री एक पाँच पर ही की है। तो अगर मान लेते हैं रियल वर्क होता तो यहाँ पर मई का देखने के लिए हम सेट करते हैं इकतीस पाँच, ठीक है। क्या सेट करते हैं इकतीस पाँच, फिलहाल तो अभी एक ही पाँच सेट करेंगे क्योंकि सारी एंट्रियाँ एक ही डेट पर हैं। तो अभी करंट टाइम में जो आप देख रहे हैं ये आपका जो है सिर्फ और सिर्फ मई का प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है। तो अगर मई का देखें तो मई में 73,950 रुपये का प्रॉफिट हुआ है, ठीक है। इसमें अब स्टेशनरी एक्सपेंसेस देखिए यहाँ पर नहीं है, जीरो दिखा रहा है, क्यों? क्योंकि मई में हुआ नहीं।
और यही सेम चीज़ यहाँ पर ट्रायल बैलेंस में होती है। ट्रायल बैलेंस अगर आप देखेंगे तो ये सिर्फ मई का ट्रायल बैलेंस नहीं है, बल्कि अप्रैल और मई दोनों महीने का जो है इसमें एंट्रियाँ जुड़ी हुई हैं, ठीक है। अब आप सोचें कि यहाँ पर सिर्फ हमें मई का देखना है तो आप ज़रूर मई का देख सकते हैं उसी तरीके से। यहाँ पर आप एक माइनस पाँच सेट करें, एक माइनस पाँच, ठीक है, और एंटर करें तो अभी करंट टाइम में जो ट्रायल बैलेंस है ये आपका मई का है, ठीक है, ये आपका ट्रायल बैलेंस मई का है। तो यहाँ पर अब आप सोच रहे होंगे कि जब ये मई का ट्रायल बैलेंस है तो यहाँ पर मई में तो अर्पित कुमार ये बिजनेस के ऑनर, मतलब बिजनेस में पैसा लगाया नहीं गया, तो ये 3 लाख कहाँ से आ रहा है, ठीक है, और ये फिक्स्ड असेट्स जो है वो खरीदी नहीं है, तो ये कहाँ से आ रही हैं। तो देखिए अगर आप सिर्फ मई का ट्रायल बैलेंस देखेंगे तो जो अप्रैल का ट्रायल बैलेंस होगा उसका क्लोजिंग बैलेंस रेडी हो जाएगा, उसका क्लोजिंग बैलेंस रेडी होगा और फिर उस क्लोजिंग बैलेंस प्लस मई का ट्रायल बैलेंस जो है वो मिल करके दिखाई देगा, ठीक है। सिर्फ मई का ट्रायल बैलेंस कोई नहीं देखता है या उसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ती। क्यों नहीं पड़ती, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं। मान लेते हैं कोई कस्टमर है, ए नाम का कस्टमर है, ए नाम के कस्टमर ने आपसे एक महीने यानी कि 30 दिन तक किसी भी महीने उधार लिया, तो आपने उसका अमाउंट लिखा 500, 600, 700 जो भी है, और फाइनली जब वो मंथ पूरा हो गया यानी 30 दिन पूरे हो गए, या मान लेते हैं यहाँ पर अप्रैल मंथ ही ले लेते हैं, तो ए नाम के कस्टमर ने अप्रैल मंथ में मान लेते हैं पूरा हमने कंप्लीट किया तो दस हज़ार रुपये हुआ, दस हज़ार रुपये उसने क्या किया, हमसे उधार लिया। अब नेक्स्ट मंथ आ गया, तो जब नेक्स्ट मंथ आया तो मान लेते हैं पेज भर गया, या नेक्स्ट मंथ में जब उधार लेगा उसकी एंट्री हम अलग करेंगे, यानी उसके लिए अलग पेज पर लिखेंगे। तो हमने क्या किया, मई डाला और मई मंथ में उस जब यहाँ पर हम लिखेंगे तो पुराना बैलेंस उधर नए वाले में ट्रांसफ़र करेंगे कि नहीं, या फिर दस हज़ार रुपये को भूल जाएंगे, नहीं ना, तो दस हज़ार रुपये पहले लिख देंगे कि हाँ ये दस हज़ार रुपये पुराना है, ओल्ड पिछले मंथ का है। फिर उसके बाद हम आगे स्टार्ट करेंगे कि हाँ उसने पचास रुपये उधार लिया, साठ रुपये लिया, सत्तर लिया, ऐसे करके। क्लियर है। तो ये जो दस हज़ार है ये क्लोजिंग बैलेंस है, यानी पिछले महीने का। क्लियर है। तो यही सेम रूल यहाँ पर, जो यहाँ पर रूल चल रहा है वही सेम रूल यहाँ पर भी चलता है, ठीक है। तो ट्रायल बैलेंस जो होता है वो इसमें अप्रैल और मई दोनों का दिखाता है। क्लियर है। हाँ, सिर्फ अप्रैल मंथ का देखना चाहें तो आप देख सकते हैं, एफ टू बटन प्रेस किया और एक माइनस चार, तो अभी करंट टाइम में जो ट्रायल बैलेंस है सिर्फ अप्रैल मंथ का है। देखिए यहाँ पर कोई भी इनकम नहीं दिखा रहा है क्योंकि अप्रैल में कोई इनकम हुई ही नहीं थी, ठीक है। आप बैक जाके देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमने अभी थोड़ी देर एग्जांपल जो दिखाया था उस एग्जांपल में क्या था, अगर वो कहे हमें ये बताओ कि अप्रैल में कितना हमने उधार लिया था तो वो अलग अमाउंट दस हज़ार रुपये लिखा था, और मई में उधार कितना लिया तो मई का तो अलग है ही है, प्लस दस हज़ार रुपये वो माइनस कर दो, ठीक है। तो इस तरीके से चीज़ें रहती हैं, तो ये सब आपको खुद से समझना है सारी चीज़ें। तो यहाँ पर फिलहाल इस वीडियो में हमने अब मई की एंट्री कर दी और ट्रायल बैलेंस वगैरह सारी चीज़ें हमने बता दी हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में मई का जो ट्रायल बैलेंस है वो कॉपी पर कैसे बनेगा ये हम बताएंगे, ठीक है। और सिर्फ मई का ही बताएंगे, फिर उसके बाद जून जुलाई का आगे नहीं बताएंगे क्योंकि बनाने की जो प्रोसेस है वो सेम रहती है। लेकिन मई का जब हम बनाएंगे तो थोड़ा सा अलग प्रोसेस होगी, वो भी आप समझ जाएंगे। फिर जो प्रोसेस मई का ट्रायल बैलेंस बनाने के लिए होगी वही सेम प्रोसेस जून और जुलाई का बनाने के लिए होगी, इसलिए हम मई का जो है वो डिटेल में एक्सप्लेन कर देंगे अगली वीडियो में, ठीक है। तो चलिए फिर इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.